आयरलैंड और अफगानिस्तान के दरमियान दूसरा T20I मुकाबला जो कि आयरलैंड के ग्राउंड बेलफास्ट में खेला जाने वाला है। हम इस मैच से जुड़ी ग्राउंड रिपोर्ट हो, Pitch Report हो, वेदर रिपोर्ट हो, हेड टू हेड परफॉर्मेंस हो या फिर पिछले पांच मैचों की परफॉर्मेंस हो, पिछले मैच में दोनों ही टीमों ने कैसी परफॉर्मेंस किया था उसके बारे में बात करेंगे और साथ ही साथ की प्लेयर्स के भी बारे में बात करेंगे दोनों ही टीमों के। और आखिरी में हम आपको एक बेहतर फैंटेसी टीम प्रोवाइड कराएंगे जो कि आप बेहतर अंदाज में जो है हल्के से ट्रिक लगाकर आप मोटी रकम ग्रैंड लीग हो या फिर स्मॉल लीग हो आप विन कर सकते हैं दोस्तों। इससे पहले अगर आप हमारे Telegram को ज्वाइन नहीं किया तो आप हमारे Telegram को ज्वाइन कर सकते हैं। fantasy baba Telegram का नाम है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया गया है। तो अभी तक हमारे Telegram को ज्वाइन नहीं किया है तो Telegram को ज्वाइन जरूर कीजिएगा, क्योंकि टॉस के बाद जो है हम आपको फैंटेसी टीम वही Telegram पे प्रोवाइड कराते हैं। तो चलिए बिना समय गवाए आज के इस मैच से जुड़ी जानकारियों पे नजर डालते हैं और जानते हैं कि आज के इस मैच में ग्राउंड जो है वह कैसा बिहेव करने वाला है, Pitch Report आज के इस मैच में क्या कहने वाली है, वेदर रिपोर्ट जो है वो कैसा रहने वाला है दोस्तों। तो चलते हैं ग्राउंड रिपोर्ट की ओर, बातें करते हैं। तो अभी तक जो है बेलफास्ट का जो ये ग्राउंड है, इस ग्राउंड में कुल मिलाकर 27 मुकाबले खेले गए हैं और इन 27 मुकाबलों में पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम जो है 11 बार जीती है, सेकंड बल्लेबाजी करने वाली टीम जो है वो 16 बार जीती है। हालांकि पिछले मैच में अफगानिस्तान की टीम ने दोस्तों उस टारगेट को चेस नहीं कर पाया था, लेकिन आज के मैच में हमें उम्मीद होगी कि सेकंड बल्लेबाजी करने वाली टीम का जीतने का chance ज़्यादा नजर आएगा दोस्तों। वही बात करें इस ग्राउंड में अभी तक जितने भी मुकाबले खेले गए हैं, 27 जो मुकाबले खेले गए हैं, इन 27 मुकाबलों में अभी तक जो है जितने भी रन बने हैं एक सौ अड़सठ का एवरेज इस ग्राउंड का रहा है दोस्तों। आ, बात करें इस ग्राउंड की, वही हाईएस्ट स्कोर इस ग्राउंड पे आयरलैंड की टीम ने बनाया था बांग्लादेश के खिलाफ 190 रन बनाया था। वही लोवेस्ट स्कोर ने न्यूजीलैंड की टीम ने पिछले ही जो है सत्र में बनाया था, जो कि इक्यानवे रन था आयरलैंड के खिलाफ। हाईएस्ट चेस जो है इस ग्राउंड पे 180 का हुआ है, जो कि न्यूजीलैंड के द्वारा चेस किया गया है। वही डिफेंड जो है आयरलैंड के द्वारा जो है बांग्लादेश के खिलाफ 146 रनों का किया गया है। उनके अलावा बात करते हैं दोस्तों अभी तक जो है इन दोनों ही टीमों के दरमियान हेड टू हेड परफॉर्मेंस की, तो अभी तक दोनों ही टीमें, ये आयरलैंड की टीम हो या फिर अफगानिस्तान की टीम हो, दोनों ही टीमों ने कुल मिलाकर 19 बार अभी तक आमने सामने हुई है और 19 मुकाबले में 14 मुकाबले अफगानिस्तान की टीम ने जीता है, वही 5 मुकाबले में आयरलैंड की टीम ने जीत दर्ज किया है दोस्तों।
वही दोनों ही टीमों का पिछले पांच मैचों की बात करें, आयरलैंड हो या फिर अफगानिस्तान हो, तो आयरलैंड की टीम ने पिछले पांच मैचों में एक मुकाबले जीती है, चार मुकाबले में उन्हें हार का सामना करना पड़ा है, लेकिन बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस जो है वह लगातार करती हुई दिखाई दे रही है आयरलैंड की टीम। पिछला न्यूजीलैंड के खिलाफ मुकाबले हो या फिर इंडिया के खिलाफ जो है आखिरी मुकाबले में दो सौ अट्ठारह रनों का टारगेट जो है वो चेस करती हुई दिखाई दी थी। तो इसी वजह से आज के इस मैच में फेवरेट तो हमें आयरलैंड की टीम ही दिखाई दे रही है। तो बात करें दोस्तों अफगानिस्तान की टीम की, तो अफगानिस्तान ने पिछले पांच मैचों में चार मुकाबले जीती है। बेहतर परफॉर्मेंस जो है आयरलैंड के बल्लेबाजों ने और गेंदबाजों ने किया है, लेकिन पिछले मैच में दोनों ही तरफ से फेल नजर आई अफगानिस्तान की टीम, गेंदबाजी हो या फिर बल्लेबाजी हो। दोस्तों बात करें आज के इस मैच से पहले पिछले मैच में जो है कौन-कौन से प्लेयरों ने बेहतर परफॉर्मेंस किया था और कौन-कौन से प्लेयर जो है अफगानिस्तान की टीम में आज के मैच में बेहतर परफॉर्मेंस कर सकते हैं। तो पिछले मैच में बताना चाहूँगा दोस्तों कि अफगानिस्तान की टीम में आपको उस्मान गनी ने उनसठ रन बनाए थे। उस्मान गनी की बात करें जो कि आपको देखते हुए दिखाई दे रहा उनसठ रन पिछले मैच में बनाए थे। उनके अलावा बात करें तो जादरान ने बताना चाहूँगा कि उन अट्ठाईस रन बनाए थे। अट्ठाईस रन जो है माफ कीजिएगा जादरान ने उनतीस रन बनाए थे और रहमतुल्लाह गुरबाज ने अट्ठाईस रन बनाते हुए दिखाई दिए थे पिछले मैच में। बात की जाए वही गेंदबाजी की बात करें तो जहां पर आयरलैंड की टीम की तरफ से जहां पर मगर्दी ने दो विकेट तीन विकेट लिया था, मगर्दी ने तीन विकेट पिछले मैच में लिया था। उनके अलावा जहां पर जॉर्ज डॉकरेल ने दो विकेट लिया था और आखिरी में एक एक विकेट जो है यहाँ पर बताना चाहूँगा कि जोशुआ लिटिल को एक विकेट मिला था और एक विकेट जो है वो ग्रेथ डेलनी को मिला था। दोस्तों वही बात करें यहाँ पर आयरलैंड की बल्लेबाजी और अफगानिस्तान की गेंदबाजी की, तो आयरलैंड की टीम की तरफ से बताना चाहूँगा दोस्तों कि बलबर्नी ने इक्यावन रनों की सबसे बेहतरीन पारी खेली थी। उसके अलावा बात करें तो लॉर्कन टकर ने पचास रनों की शानदार पारी खेली थी। उसके अलावा बात करें दोस्तों तो पॉल स्ट्रेलिंग ने इकतीस रनों की शानदार पारी खेलते हुए दिखाई दिए थे। गेंदबाजी की बात करें तो अफगानिस्तान की टीम की तरफ से मुजीबुर रहमान को एक विकेट मिला था, मुजीबुर रहमान को एक विकेट मिला था। उसके अलावा राशिद खान को एक विकेट मिला था और एक विकेट जो है आपको मोहम्मद नबी को मिलता हुआ दिखाई दिया था। दोस्तों मोहम्मद नबी को एक विकेट मिला था। तो आज के मैच में अब देखना होगा कौन सी टीम कैसी परफॉर्मेंस करती है। उससे पहले जान लेते हैं आज के इस मैच में संभावित Playing XI की। दोस्तों तो आज के मैच में दोनों ही टीमें लगभग सेम Playing XI के साथ उतरती हुई दिखाई देगी। आपको पॉल स्टर्लिंग और एंड्रू बलबर्नी की जोड़ी ओपनिंग करते हुए दिखाई देंगे आयरलैंड की टीम में। हैरी टेक्टर जो है नंबर तीन पे बल्लेबाजी करेंगे। चौथे पायदान पे आपको लॉर्कन टकर खेलते हुए दिखाई देंगे। पांचवें पे जॉर्ज डॉकरेल, छठे पे ग्रेग डेलनी, सातवें पे कर्टिस कैम्फर, आठवें पे मार्क एडियर, नौवें पे एम सी ब्रेन, दसवें पे बी एम सी गर्दी और ग्यारहवें पे जो है जोशुआ लिटिल खेलते हुए दिखाई देंगे। वही अफगानिस्तान की टीम की बात करें तो अफगानिस्तान की टीम की तरफ से रहमतुल्लाह गुरबाज और उस्मान गनी की जोड़ी ओपनिंग करती हुई दिखाई देगी। उनके अलावा नजीबुल जादरान जो है आपको तीसरे पायदान पे या फिर नजीबुल जादरान चौथे पायदान पे खेलते हुए दिखाई देंगे। हसमुदा शाहिदी जो है वो चौथे पायदान पे खेलते हुए दिखाई देंगे। पांचवें पे आपको मोहम्मद नबी, छठवें पे यहाँ पर इब्राहिम जादरान, सातवें पे आपको अमरतुल्लाह उमरजई, आठवें पे राशिद खान, नौवें पे नवीन उल हक, दसवें पे मुजीबुर रहमान और ग्यारहवें पे फजल फारूकी जो है वो खेलते हुए दिखाई देंगे दोस्तों। तो चलते हैं, बात करते हैं आज के इस मैच में दोनों ही टीमों की की प्लेयर्स की। तो आयरलैंड की टीम की तरफ से बताना चाहूँगा दोस्तों, आज के इस मैच हो या फिर पहले भी मैच हो, आपको पॉल स्टर्लिंग बेहतर परफॉर्मेंस करते हुए दिखाई दे सकते हैं। उनके अलावा बात करें एंड्रू बलबर्नी, एंड्रू बलबर्नी लगातार इंडिया के खिलाफ भी बेहतर परफॉर्मेंस किया था। उनके अलावा बात करें लॉर्कन टकर जो है वो आपको बेहतर परफॉर्मेंस करते हुए दिखाई दे सकते हैं। उनके अलावा ग्रेट जहां पर जॉर्ज डॉकरेल जो है गेंद और बल्ले से दोनों ही तरफ से परफॉर्मेंस करते हुए दिखाई दे सकते हैं। गेंदबाजी की बात करें तो बी मगर्दी जो है वो राइट आर्म फास्ट मीडियम गेंदबाजी करते हैं। पिछले मैच में भी अच्छी गेंदबाजी की थी, आज के मैच में भी उन्हें अच्छा परफॉर्मेंस करते हुए दिखाई दे सकते हैं। और जोशुआ लिटिल जो है वो आपको बेहतर परफॉर्मेंस करते हुए दिखाई दे सकते हैं। और आखिरी में मार्क एडियर जो है वो एक बेहतर परफॉर्मेंस करते हुए दिखाई दे सकते हैं। वही बात करें दूसरी तरफ अफगानिस्तान की टीम की, तो रहमतुल्लाह गुरबाज जो है आपको आज के मैच में बेहतर परफॉर्मेंस करते हुए दिखाई दे सकते हैं। उनके अलावा बात करें तो उस्मान गनी जो है वो आपको बेहतर परफॉर्मेंस करते हुए दिखाई दे सकते हैं। और उनके अलावा बात करें तो आपको हजमतुल्लाह शाहिदी और नजीबुल जादरान जो है वो आज के इस मैच में बल्लेबाजी में बेहतर परफॉर्मेंस करते हुए दिखाई दे सकते हैं। गेंदबाजी की बात करें तो राशिद खान आपको की प्लेयर्स के जो है लिस्ट में नंबर एक पायदान पे आएंगे। उनके अलावा बात करें तो गेंदबाजी में आपको फजल फारूकी जो है आज के इस मैच में एक बेहतर परफॉर्मेंस करते हुए दिखाई दे सकते हैं दोस्तों। तो चलते हैं आज के इस मैच में, हम देखते हैं फैंटेसी टीम की ओर, जानते हैं आज के मैच में हम अपनी टीम में कौन से प्लेयर को रखने वाले हैं। तो आज जो है हम दो विकेट कीपर के साथ जाएंगे, दोनों ही विकेट कीपर एक जो है आयरलैंड की टीम का होगा, वही अफगानिस्तान की टीम का दूसरा होगा। तो आयरलैंड की टीम की तरफ से दोस्तों हम लॉर्कन टकर के साथ जाएंगे, बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस कर रहे हैं। 205 रन पिछले पांच मैचों में बनाए हैं और इसमें तीन जो है वो बड़े अर्धशतक आए हैं दोस्तों, 50, 78 और 77। क्या बेहतरीन परफॉर्मेंस करते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो एलटी के साथ हम नंबर एक पे जाएंगे। उनके अलावा बात करें दूसरे विकेट कीपर के तो हम रहमतुल्लाह गुरबाज के साथ जाएंगे। पिछले मैच में हालांकि 28 रन बनाए थे, उससे पहले 90, बासठ और 8 और 15।
यानी कुल मिलाकर देखा जाए तो दो बड़ा पारी इसमें भी आया है नब्बे और बासठ की, और पिछले मैच में भी अट्ठाईस रन आपको बनाते हुए दिखाई दिए थे। तो आपको मोस्ट पिकअप्स खिलाड़ी में आपको आर गुरबाज को रखना है। गुरबाज भी आज के इस मैच में बेहतर परफॉर्मेंस कर सकते हैं दोस्तों। उनके अलावा बात करते हैं अब बल्लेबाजी की, तो बल्लेबाजी में हम आयरलैंड की ये टीम की तरफ से आज के इस मैच में दोस्तों बताना चाहूँगा कि आज जो है आप इसके साथ जा सकते हैं, हैरी टेक्टर के साथ जा सकते हैं। हैरी टेक्टर आपको मोस्ट पिकअप्स खिलाड़ी हो सकते हैं दोस्तों। एस टी के साथ जा सकते हैं, हैरी टेक्टर के साथ जा सकते हैं। उनके अलावा बात करें तो आप, आप यहाँ पर बलबर्नी, बलबर्न के साथ जा सकते हैं या फिर पॉल स्ट्रेलिंग के साथ जा सकते हैं। तो आप एंड्रू बलबर्न ए बी के साथ जा सकते हैं या फिर पॉल स्ट्रेलिंग के साथ जा सकते हैं। उनके अलावा बात करें अफगानिस्तान की टीम के, की तरफ से एक बल्लेबाज जो है हम लेंगे तो वो हम आज के इस मैच में नबील, नजीबुल जादरान को लेंगे दोस्तों। नजीबुल जादरान आज के मैच में बेहतर परफॉर्मेंस करने वाले आए, करने वाले हैं हंड्रेड परसेंट। तो नजीबुल जादरान या फिर अगर आपको लेना है तो उस्मान गनी को ले सकते हैं। तो एन जादरान, एन जे या फिर यू जी, यू जी को ले सकते हैं। उनके अलावा बात करें अब ऑलराउंडर्स की, तो ऑलराउंडर्स की लिस्ट में दोस्तों आज के इस मैच में हम आयरलैंड की टीम की तरफ से जॉर्ज डॉकरेल के साथ जाएंगे। जॉर्ज डॉकरेल की बात करें दोस्तों तो बल्लेबाजी में एक मैच में पिछले पांच मैचों की बात करें उनहत्तर बनाए हैं, एक मैच में तैंतालीस बनाए हैं। गेंदबाजी में पिछले मैच में दो विकेट लिया था, उससे पहले वाले मैच में हालांकि कोई विकेट नहीं मिला था। पिछले पांच मैचों में तीन दो दो, यानी पिछले तीन ही मैच में छः विकेट चटका चुके हैं। तो आज के मैच में हम आपको जहां पर जाएंगे जॉर्ज डॉकरेल के साथ। और एक ऑलराउंडर्स की बात करें तो आप अगर ऑलराउंडर्स में को खिलाना चाहते हैं तो मोहम्मद नबी को खिला सकते हैं, एबेन को खिला सकते हैं, या फिर मोहम्मद नबी को हटाकर आप एक बल्लेबाज में एक बल्लेबाज से आप शाहिदी को या फिर आप जहां पर गनी, दोनों में से किसी एक को खिला सकते हैं दोस्तों, शाहिदी या फिर गनी, S H Shahidi, H S या फिर यू जी, यू जी। ठीक, चलते हैं बात करते हैं गेंदबाजों की। तो गेंदबाजों में आज हम चार गेंदबाजों के साथ जाएंगे आज के इस मैच में। अफगानिस्तान की टीम में दोस्तों आज के इस मैच में हम फजल फारूकी के साथ जाएंगे, एफ एफ के साथ जाएंगे और उनके अलावा राशिद खान के साथ जाएंगे, राशिद खान के साथ जाएंगे। राशिद खान की बात करें तो पिछले पांचों में ही मैचों में विकेट चटकाए हैं।
एक में दो, एक में दो, एक में तीन, एक में एक और एक में एक, यानी कुल मिलाकर नौ विकेट पिछले पांच मैचों में चटकाए हैं। राशिद खान की बात करें और पिछले मैच में भी दो विकेट चटकाया था। उनके अलावा फजल फारूकी आज के मैच में बेहतर परफॉर्मेंस कर सकते हैं दोस्तों। हालांकि उमरजई ने अच्छी परफॉर्मेंस जरूर पिछले पांच मैचों में किया, सात विकेट चटकाए हैं, लेकिन आज के मैच में फजल फारूकी आपको एक बेहतरीन परफॉर्मेंस करते हुए दिखाई जा सकते हैं। तो आज हम फजल फारूकी के साथ जाएंगे, राशिद खान के साथ जाएंगे आयरलैंड की टीम की तरफ से, माफ कीजिएगा अफगानिस्तान की टीम की तरफ से। वही आयरलैंड की टीम में आज के इस मैच में हम मगर्ती के साथ जाएंगे। बहुत ही तेज तरार पिछले मैच में गेंदबाजी की थी, तो बी मगर्ती के साथ जाएंगे हम आज के मैच में तेज गेंदबाजों के साथ। वही एक और तेज गेंदबाज की बात करें तो आप जोशुआ लिटिल जेल के साथ जा सकते हैं या फिर मार्क एडियर के साथ जा सकते हैं, मार्क एडियर के साथ जाए जा सकते हैं दोस्तों। तो बल विकेट कीपर में आज हम रहमतुल्लाह गुरबाज और लोरकन टकर के साथ, उनके अलावा बल्लेबाजी में आपको हम बताना चाहूँगा दोस्तों कि हैरी टेक्टर और उनके अलावा बात करें तो एबी या फिर पीएस के साथ जाएंगे, यानी पॉल स्ट्रेलिंग या फिर एंड्रू बलबर्नी के साथ जाएंगे। और एक और अफगानिस्तान में नजीबुल जादरान और उस्मान गनी में से किसी एक को खिलाना है तो खिला सकते हैं, या फिर आप मोहम्मद नबी को ड्रॉप करेंगे तो आप यहाँ पर उस्मान गनी या फिर हजरतुल्लाह शाहिदी को खिला सकते हैं। एक ऑलराउंडर्स की लिस्ट में आप जहां पर जो डॉकरेल के साथ जा सकते हैं। गेंदबाजों में आप फजल फारूकी, राशिद खान, उनके अलावा बात करें तो बैरी मैगर्दी और जोशुआ लिटिल या फिर मार्क एडियर के साथ जा सकते हैं दोस्तों। आज के मैच में कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो आज के मैच में आप वाइस कैप्टन या फिर कैप्टन जो है राशिद खान को बना सकते हैं। राशिद खान आज के मैच में बेहतर गेंदबाजी कर सकते हैं। उनके अलावा बात करें तो बल्लेबाजों में बनाना है तो लॉर्कन टकर को बना सकते हैं दोस्तों, बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस लॉर्कन टकर कर रहे हैं। और उनके अलावा बात करें तो आज के इस मैच में दोस्तों आप जहां पर हैरी टेक्टर को बना सकते हैं कैप्टन या फिर वाइस कैप्टन। तो सी पी सी या फिर वी सी इसको बना सकते हैं या फिर इसको बना सकते हैं, या फिर आप जो है हैरी टेक्टर लॉर्कन टकर को बना सकते हैं। तो ये रही दोस्तों आज के इस हमारी फैंटेसी टीम। आपको कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएगा कैसी लगी ये फैंटेसी टीम, और साथ ही साथ अभी तक हमारे Telegram को ज्वाइन नहीं किया दोस्तों, Telegram को ज्वाइन जरूर कीजिएगा। जय हिंद दोस्तों।